तो लाश्ट वीडियो पे तुमने देखा मैंने स्पीड रन करना सीखा था अवर वोल को और तीन दिन प्राक्टिस करने के बाद लाश्ट देखो मैंने नेधर एंटर किया था दस मिनिट के अंदर तो आज की वीडियो पे मैं सीखने वाला हूँ नेधर स्पीड रन नेदर से भी मुझे दो चीज़े कलेट करना है ब्लेज रॉट जो मिलता है फोट्रेस से और एंडर पल जो मुझे दो जगह से मिल सकता है एंडर मैन को मारके जो थोड़ा सा स्लो प्रोसेस है और बैशन लुटके जो एक बेटर स्ट्राइजी है तो बैशन लुटने वाला स्ट्राइजी ही मैं यूज़ करने वाला हूँ लेकिन इसके लिए सबसे पहले मुझे फोट्रेस और बैशन को ढूना सीखना होगा लाश्ट वीडियो पर मैरे कॉमेंट सेक्शन पर बहुत सरे लोग बोल रहे थे स्क्रीन पी मैप दीक पार होगे ही इसको का जाता है निदर दूसरा structure मिल सकता है यह चीजे थोड़ा complicated है तो मुझे नहीं पता कि नॉर्मल Minecraft players को इन चीजों के बारे में पता होता भी है कि नहीं लेकिन speedruns जो होते उनको तो जरूर पता होता है यह बहुत ही important information है एक speedrun करने के लिए जावा वर्शन पे कुछ settings होते है entity amount, pie chart इनसे तुम बैशन और fortresses को easily locate कर सकते हो लेकिन bedrock condition पे ऐसा कुछ नहीं है तो bedrock condition पे थोड़ा सा हाट होने वाला है और इसको सीखने में भी जादा time लगने वाला है बैशन सबसे पहले बात करते बैशन के बारे में नॉर्मल माइनकरफ प्लेयर्स को ज़रूर पता होगा बैशन के बारे में कि बैशन चार तरिके का होता है housing, bridge, treasure room, stables यह चार तरिके का बैशन होते हैं तो speedrun करते वक्त इन में different routing use किया जाता है जिससे कि piglins को trap करके उनके साथ trade किया जाता है तो इसके लिए मैंने एक practice map download किया था बैशन के लिए और वहाँ पर मैंने थोड़ा बहुत practice किया है जिससे कि मैं actual run बे खराब ना खेलू अच्छे से खेल पाऊं तो यहाँ पर मैं एक random world पे नेदर पे एंटर कर रहा हूं यहाँ पर मेरा coordinates देख सकते हो 10 और 24 X और Z axis दोनों ही positive positive है तो मैं positive 416 into 416 block area में मैं धूनने की कोशिश करूंगा कि आसपास कोई structure है की नहीं मुझे बैशन या fortress दोनों में से कोई भी मिल सकता है इन दोनों positive coordinates में थोड़ी दर ढूनने के बाद 275 और 335 coordinates में मुझे एक बैशन मिला है पहले इस बैशन को देख के मुझे समझ में नहीं आया कि यह कौन सा वाला बैशन है क्योंकि मैं अभी तक एक नया player हूँ इसलिए मुझे समझ में नहीं आया कि यह कौन सा बैशन है थ यहाँ पर trading करने के लिए क्योंकि यहाँ पर जो blocks होते हैं gold blocks वो खुले में ही होते हैं और piglings भी आसपास बहुत सरय होते हैं तो यहाँ से मैं एक एक करके gold blocks लूँगा और piglings के साथ trade करूँगा तो यहाँ पा थोड़ी दे trade करने के बाद मुझे काफी अच्छा खासा loot मिला है 25 एंडरपल मुझे मिल चुका है कुछ fire race potion और कुछ obsidian भी मिला है fire race potion से मैं fire से बच सकता हूँ obsidian से मैं कही पर भी एक portal बना के overwall में जा स structure नहीं मिलने वाला तो मैं different quadrant पर जाने वाला हूं इंडरपल भी मेरे पास है तो easily मैं travel कर सकता हूं तो यहाँ पार negative 90 और negative 125 something coordinate पे मुझे एक fortress मिल चुका है fortress बहुत बरा structure होता है इनमें blaze spawner को ढूणना बहुत ही मुश्किल होता है लेकिन इस बार मेरा लग थोड़ा अच्छा था कि मुझे जल्दी ही blaze spawner मिल गया और बहुत सरे stray blazes भी होते हैं उनको मार के भी मैं blaze rot collect कर सकता हूं तो blaze spawner के आसपास के जगे को मैं free कर रहा हूं यहां पर मेरा main portal बहुत जादा दूर है तो खुद से में portal वरने के overall में जाने वाला हूं यह मेरा portal तयार हो चुका है इसको on कर दिया अब यहां से मैं अपने overall में जा सकता हूं तो यहां पर खतम होता है मेरा nether speedrun almost एक घंटे लग गए क्योंकि मैं आभी तक एक new player हू हूं और dragon के wall में चरा भी जाता हूं लेकिन dragon मुझे मार देता है मैंने dragon को मानना सेगा था 6-7 महीने पहले तो प्रैक्टिस ना करते करते मैं भूल गया हूं डागन को कैसे मानना होता है तो थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करके next episode पे एक full run आएगा तो उसके लिए चैनल को subscribe करके बेल आइकन को दबा के रखना क्योंकि कुछी दिन के अंदर मैं वह वाले अप्लोड करने वाला हूं